एक टूरिस्ट अमदाबाद देखने के लिए आया था तब उसने वहां के एक पुरानी स्टैच्यू को देखा और हसने लगा बाद में वो वहां से चला गए फिर दूसरे दिन वो वहीं पे कुछ काम से निकल रहा था दूसरे दिन भी ऐसा ही देखा और हसा और चला गया उसको एक लड़का दूर से देख रहा था तीसरे दिन जब वो वहां पे आया और हसने के वक्त पे एक वही लड़का उसको देखते हुए उसके करीब आने लगा उसके पास पहुंचने के बाद पूछा अरे भाई क्यों हस रहा है तब वो बोला ऐसे ही हस रहा हूँ अरे यह हसने की चीज नहीं है यह तो जीने का तरीका ही बदल देगा करते हुए कहानी सुनाता गया इसको देखके एक लड़का एक दिन ऐसे ही बैटा था तब एक गरीब लड़का उसको परेशान करने लगा बहुत सताया बाद में उसने उसको पीने के लिए कुछ दिलाया फिर भी वो परिशान करते रहा फिर भी वो उसका पीछा नहीं छोड़ा कुछ खाने के दिलाओ तरके उसके पीछे बढ़ा लेकिन पहले ही परेशान में था जो लड़का उसको दिखाया मेरे पार पैसे कुछ नहीं है उसको जाने के लिए बोला वहां से और वो लड़का अपने आप चलने लगा बाद में उसको देखा तो वो अंदा था इसलिए यह उसका मदद कर रहा था दूसरा लड़का एक दिन पार्क में सो रहा था तब का एक हाद्शा हुआ वहां एक लड़के को तीन गुंडे मार रहे थी आगे बटे आगे जम प्रेखी प्रेंग प्राइब मार खाने के बाद वो सोचा मैंने मार तो खाया लेकिन वो लड़का तो बच गया यह दूसरे लड़के के कहानी की और तीसरे की तीन नए लड़के सिती घूमने के लिए चले उनको कुछ अड्रस का पता चलना ही रहा था तब उन्होंने जाके एक आदमी को पूछा भाई तब उनके साथ ओ आदमी इन तीनों लड़कों को और साथ में लेके गया ऐसे और बहुत सारे स्टैचूस है तो जीने के तरीका बदल देंगे तो हर पुराने स्टैचू के पीछे बहुत सारे कहानिया रहते हैं क्या आप सोचेंगे इस बारे में क्या है क्या हया आप आप एतुआlessly जया है क्या विसकी दो और बहाई है विसा ऊता है झाल झाल